हलो हमारा आज को टॉपिक है गौलजी बोडीज ऐो गौलजी बोडीज इस वन अनधर इंपॉर्टेंट ऑर्गिणल जो एक सेल के अंदर प्रेजंट होता है गौलजी बोडी का काम है प्रोटीन्स को सौट करना मतलब अलग-अलग के प्रोटीन को अलग-अलग जगा पे भेज देना, this is called sorting, यह देख सकते हैं, हमने अलग-अलग जगा प्रोटीन को अलग जगा भेज दिया, next उन्हें पैक करना, तो हम प्रोटीन को एक round structure में पैक कर देते हैं, जिससे हम vesicle कहते हैं, इस तरह समने से पैक कर दिया है, और इसे transport कर देना, हम इसमें कुछ label लगा लेते हैं, कि आप nucleus में जाओगे, आप mitochondria में जाओगे, आप chloroplast में जाओगे, आप cell wall में जाओगे, तो इस तरह से वो आसानी से shift हो जाते हैं, तो this is a function of Golgi bodies, प्रोटीन हमने पढ़ा ही था, कि प्रोटीन हमारा endoplasmic reticulum बनाता है, so endoplasmic reticulum हमारे प्रोटीन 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 करता है, और Golgi body हमारे प्रोटीन को सौट, पैक और ट्रांसपोर्ट करता है, यह Golgi bodies, इनको Camilo Golgi ने सबसे पहली बार discover किया था, और animal cells में हम इने dictosomes भी कहते हैं, अगर Golgi body की structure के बारे में बात करें, तो Golgi body में एक इस तरह का bag like structure है, जिसे हम sister name कहते हैं, कभी-कभी sister name में इस तरह से tubes भी निकलती है, जिने हम tubule कहते हैं, और यह tubes छोटे-छोटे round structures में end हो जाते हैं, जिने हम vesicles कहते हैं, यह बहुत सारे sister name होते हैं इस तरह से, आप देख सकते हैं sister name बहुत हैं, यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, there are 6 sister name, और यह छोटे-छोटे गोल-गोल आपके vesicles हैं, उसके अलावा, गोलजी body में एक face होता है, concave इस तरह से, इसको हम कहते हैं, cis face, concave का मतलब है, जिसके अंदर इस तरह से घड़ा होता है, इसको हम कहते हैं, cis face, इसमें proteins enter करते हैं from endoplasmic reticulum, जब endoplasmic reticulum कोई protein बनाता है, तो वो protein आपके cis face के थुरू, आपके गोलजी body में आ जाते हैं, और फिर वो transfer होते हैं, अगले sister name में, फिर अगले sister name में, और finally trans face से ये निकल कर अलग-अलग जगा चले जाते हैं, so this is called the trans face, ये देखिए, cis face में incoming transport vesicle आ रहा है protein लेकर, from endoplasmic reticulum, और trans face से newly formed vesicle जा रहा है to nucleus, ये जहां भी उसे जाना हो, so this is called transporting of protein, inside the golgi body, inside the golgi body, protein को modify किया जाता है, like this is a normal protein, इसमें हम कुछ और चीजे लगा देते हैं, तो हम इसे modify कर देते हैं, it modifies proteins and lipids, और उसके बाद, उस modification के बाद, हम इस उस modification के बाद, हम इस protein को pack कर देते हैं, फिर इसको send कर देते हैं, जहां पे भी जाना हो, so this was, this was the function of, this was the function of golgi bodies, right, so it transports proteins and lipids, it modifies protein and lipids, और ये receive करता है protein and lipids को from endoplasmic reticulum, protein के साथ ये lipids को भी receive करता है, what are lipids? lipids, जैसे अब butter खाते हैं, घी खाते हैं, तेल खाते हैं, these are called lipids, ये भी endoplasmic reticulum में बनते हैं, अगर आपको याद होगा, तो smooth endoplasmic reticulum में lipids बनते हैं, वो भी golgi body में आते हैं, उन्हें भी modify किया जा सकता है, और ये ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है, और proteins हमारे बनते हैं rough endoplasmic reticulum में, जो आपके golgi body में आएगा, उसे modify किया जाएगा, फिर उसे transport किया जाएगा, और ये lysosomes भी बनाते हैं, now lysosomes are very important and we'll come back to that, so this is a function of a golgi body, तो अगर आप ये एक cell देखें, if you look at a cell here, ये cell है, इस cell में हमने nucleus पढ़ लिया है, nucleus के ने चोटा सा जो structure इसको nucleolus कहते हैं, ये RNA बनाता है, ribonucleic acid, उसके अलावा nucleus के साथ हमारा attached होता है, ये देखें आप ये yellow color का structure जिसको हम कहते हैं endoplasmic reticulum, जो protein बनाता है, और ये endoplasmic, ये this is RER, rough endoplasmic reticulum, क्योंकि इसमें red color के ribosomes attached हैं, अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखें तो आपको यहाँ पर orange color का भी देखेगा, इसे कहते हैं smooth endoplasmic reticulum, जो lipids बनाते हैं, तो lipids बनने के अबाद ये green color की body में जाएगा, जिसे हम कहते हैं gulgy body, gulgy body अब देख सते हैं, this is a big structure of gulgy body, इसमें 1, 2, 3, 4, 4 bag like structures हैं, जिने sister ने कहा जाता है, तो ये देख सते हैं, इसमें receiving side है, जिसको कहते ह सिस side, आप देख सकते हैं, किस तरह से एक vesicle endoplasmic reticulum से enter करता है यहाँ पर, और ये एक cistern से दूसरे cistern में जाता है, तो दूसरे से तीसरे में जाता है, और फाइनली ये trans side से shipping हो जाती है, और ये cell से बाहर भी निकल सकते है, तो this is the function of a gulgy body, this is also a very good diagram, आप देख सकते है इसमें एक cis face है, जिसे receiving side कहते हैं, इसमें एक vesicle rough endoplasmic reticulum से आ रहा है, आने के बाद ये vesicle अंदर ये देखे, बहुत सारे cistern में modify होता है, in the first one, in the second one, in the third one, in the fourth one, और ये fifth one में भी modify हुआ और फाइनली ये trans face से shipping हो जाता है, और इसको फिर हम sent कर देते हैं, so this is the function of a gulgy body इसका काम है modify करना, proteins को, इसका काम है sorting करना, अलग-अलग separate करना, packing करना और transport करना, so this is the function of a gulgy body, हम चलिए आजके ले इतना ही बढ़ते हैं, have a nice day.